Live Cities में आपका स्वागत है और मैं हूं हमजा। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का इंटर का एग्ज़ाम 3 फरवरी से 13 फरवरी तक होना है और इस एग्ज़ाम को लेकर आज प्रेस कॉन्फ्रेंस किया बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर ने। उन्होंने बहुत सारी जानकारी दी, कितने छात्र हैं, कितना सेंटर है और कहां-कहां होना है। आइए सुनते हैं क्या कहा उन्होंने।
परीक्षा 2020 राज्य के बारह परीक्षा केंद्रों पर परसों दिनांक 3 फरवरी से शुरू होगी और 13 फरवरी तक राज्य के सभी बारह केंद्रों पर संचालित की जाएगी। इस परीक्षा में अपीयर होने के लिए कुल बारह लाख पाँच हज़ार तीन सौ नब्बे विद्यार्थियों ने फॉर्म भरा है, जिसमें पाँच लाख अड़तालीस हज़ार तीन सौ सात सौ छत्तीस छात्राएँ छात्राएँ हैं एवं छः लाख छप्पन हज़ार छः सौ चौवन छात्र सम्मिलित होंगे। पटना ज़िले में कुल बिरासी परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें कुल इकहत्तर हज़ार दो सौ तिरासी विद्यार्थी सम्मिलित होंगे। इस परीक्षा केंद्रों पर पूरी तरह कड़ाई के साथ कदाचार रहित और स्वच्छ परीक्षा कराने के लिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा सभी जिलों के डीएम्स को और एसपीज़ को आवश्यक दिशा निर्देश निर्गत किए गए हैं और इसके आलोक में सभी जिलों में पर्याप्त संख्या में दंडाधिकारी, पुलिस पदाधिकारी और पुलिस बलों की प्रतिनियुक्ति इन सभी परीक्षा केंद्रों पर की गई है। इसके साथ ही सभी जिलों में जोनल दंडाधिकारी, सुपर जोनल दंडाधिकारी और फ्लाइंग स्क्वाड्स की भी प्रतिनियुक्ति की गई है। इसके अलावा पेट्रोलिंग मजिस्ट्रेट्स और पेट्रोलिंग फोर्स के साथ साथ स्टैटिक मजिस्ट्रेट और स्टैटिक फोर्स की भी व्यवस्था सभी केंद्रों पर की गई है। परीक्षार्थियों का दो बार फ्रिस्किंग करने का निर्देश दिया गया है, एक बार गेट पर और दूसरी बार जब परीक्षार्थी बैठ जाएंगे परीक्षा केंद्रों पर उस समय पुनः परीक्षार्थियों की दोबारा जांच कराई जाएगी और 25 परीक्षार्थियों पर एक वीक्षक की व्यवस्था की गई है और ये वीक्षक उन परीक्षार्थियों के सफल और कदाचार रहित परीक्षा संचालन के लिए पूरी तरह से जिम्मेवार होंगे और इस आशय का उन्हें घोषणा पत्र भी दिया दिया जाना है। सभी परीक्षा केंद्रों पर संबंधित जिलों के संबंधित पदाधिकारियों द्वारा धारा 144 लागू कर दी गई है और इसके साथ साथ परीक्षा केंद्रों पर सीसीटीवी की भी व्यवस्था की गई है और प्रत्येक 500 परीक्षार्थियों पर वीडियो कैमरा की भी व्यवस्था की गई है और इसके अलावा परीक्षा केंद्रों के बाहरी भागों में भी वीडियोग्राफर की भी व्यवस्था की गई है। किसी भी प्रकार का मोबाइल अथवा कोई भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण ले जाना सभी परीक्षार्थियों के लिए पूरी तरह से वर्जित किया गया है और जो भी परीक्षार्थी यदि इस प्रकार के कोई भी उपकरण ले जाते हुए पाए जाते हैं तो उनका न सिर्फ वह उपकरण जब्त कर लिया जाएगा बल्कि उनको परीक्षा से निष्कासित करते हुए उनको परीक्षा से वंचित भी किया जाएगा और उनके विरुद्ध में प्राथमिकी भी दर्ज कराई जाएगी।
परीक्षार्थियों के लिए यह ध्यान देना अत्यंत आवश्यक है कि परीक्षा केंद्रों पर प्रवेश की अनुमति परीक्षा प्रारंभ होने के 10 मिनट पूर्व तक ही मिलेगी। अर्थात जो परीक्षा फर्स्ट सिटिंग में साढ़े नौ बजे प्रारंभ होगी, उस परीक्षा केंद्र पर परीक्षार्थी को नौ बजकर बीस मिनट तक हर हाल में पहुंचना अनिवार्य होगा। और जो परीक्षा द्वितीय पाली की एक बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होगी, उन परीक्षा केंद्रों पर परीक्षार्थी को एक बजकर पैंतीस मिनट तक पहुंचना अनिवार्य होगा। इसके बाद, इस समय सीमा के बाद जो भी परीक्षार्थी यदि परीक्षा केंद्र पर पहुंचेंगे तो उन्हें परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। यह ध्यान देना इसलिए आवश्यक है क्योंकि ऐसा देखा गया है कि कुछ विद्यार्थी जो इसका अनुपालन नहीं कर पाते हैं, जो इस समय सीमा के बाद पहुंचते हैं, उनकी परीक्षा छूट जाती है और फिर उनका पूरा वर्ष या तो व्यर्थ हो जाता है या उनको वैकल्पिक माध्यमों से अन्य परीक्षा में कंपार्टमेंटल या विशेष परीक्षा या अन्य जो भी वैकल्पिक उनके लिए माध्यम उपलब्ध हो उसमें बैठने की बाध्यता होती है। इसलिए यह अत्यंत आवश्यक है कि सभी परीक्षार्थियों से मैं अपील भी करना चाहूँगा कि आप निर्धारित समय से काफ़ी पूर्व परीक्षा केंद्रों पर पहुँचें और यह जो समय सीमा 10 मिनट की दी गई है, यह अधिकतम सीमा है, इससे भी आप काफ़ी पहले पहुँचें ताकि आपको परीक्षा केंद्रों पर प्रवेश में किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो और ट्रैफिक जाम या इत्यादि अन्य किसी भी प्रकार की यदि ज़िले में कोई समस्या होती है उसके कारण आपको परीक्षा में किसी प्रकार की कठिनाई नहीं हो। इसके साथ साथ परीक्षार्थियों को 15 मिनट का अतिरिक्त समय भी दिया जाता है उसको प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए और सभी इंस्ट्रक्शंस को समझने के लिए। सभी परीक्षार्थियों को मैं इस अवसर पर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहता हूं आगामी इंटरमीडिएट परीक्षा के लिए और यह उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने जिस प्रकार से पूरी मेहनत, लगन और परिश्रम के साथ परीक्षा की तैयारी की है, वे सभी परीक्षार्थी इस परीक्षा में एक बहुत ही बेहतर माहौल में उत्कृष्ट रूप से परीक्षा दे सकेंगे। इसके लिए सभी प्रकार की व्यवस्थाएं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा की गई है। सभी ज़िलों में चार चार आदर्श केंद्र भी स्थापित किए जा रहे हैं जो पूरी तरह से महिलाओं द्वारा संचालित किए जाएंगे, जहां पर कि मजिस्ट्रेट्स महिला होंगी, जहां की पुलिसकर्मी महिला होंगी, जहां की शिक्षिकाएं महिला होंगी और ये महिलाओं के लिए परीक्षा केंद्र आदर्श परीक्षा केंद्र के रूप में हर ज़िले में चार चार स्थापित किए जा रहे हैं, जिसके लिए एक लाख रुपए की राशि सभी अड़तीस जिलों को अलग अलग रूप से निर्गत की गई है। इस प्रकार ये सभी व्यवस्थाएं इस प्रकार से की गई हैं कि किसी भी परीक्षार्थी को किसी तरह की कोई कठिनाई और असुविधा न हो। इसके साथ ही एक चीज़ यह भी ध्यान देना आवश्यक है कि इस बार सभी उत्तर पुस्तिकाओं पर और सभी ओएमआर शीट्स पर सभी परीक्षार्थियों के फ़ोटो लगाए जा रहे हैं और इस प्रकार यह व्यवस्था की जा रही है कि सभी उत्तर जो एडमिट कार्ड्स में जो फ़ोटो रहते हैं उसी प्रकार से उत्तर पुस्तिकाओं पर भी और ओएमआर शीट्स पर भी फ़ोटो लगाने की व्यवस्था की जा रही है। समिति द्वारा अलग अलग अवसरों पर कई बार फ़ोटो के संबंध में और अन्य विवरणियों को, त्रुटि को सुधार करने के संबंध में सभी विद्यार्थियों को, शैक्षणिक संस्थानों को और अभिभावकों को विज्ञप्ति के माध्यम से सूचना कई बार दी जा दी जा चुकी है। इसके अलावा ईमेल, मोबाइल पे एसएमएस इत्यादि के माध्यम से सूचना दी जा चुकी है। डमी एडमिट कार्ड भी दो दो बार निर्गत किए गए हैं, फर्स्ट डमी एडमिट कार्ड और सेकंड डमी एडमिट कार्ड, जिसका उद्देश्य यह था कि यदि उसके बाद भी आपके द्वारा या आपके जो इंस्टीट्यूशन द्वारा या आपने जहाँ पर इंटरनेट कैफ़े के माध्यम से फॉर्म भरा है, यदि वहाँ पर किसी तरह की कोई त्रुटि कैफ़े के द्वारा या कॉलेज के द्वारा कर दी गई है विषय में या उसको लोग सुधार कर लें। मुझे खुशी इस बात की है कि इन सभी जो मौके दिए गए, कई बार, पाँच बार, छः बार, सात बार जो मौके दिए गए हैं, इसके आलोक में जहाँ जहाँ विद्यार्थियों की तरफ से या इंटरनेट कैफ़े या उनके संस्थानों की तरफ से यदि जहाँ त्रुटियाँ हुई थी उसका उन्होंने सुधार कर लिया है। लेकिन यदि अभी भी किसी विद्यार्थी के फ़ोटो में यदि कोई विद्यार्थी सुधार नहीं कर पाए हैं तो उसके लिए विशेष व्यवस्था बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा यह की गई है कि यदि आपका फ़ोटो किसी कारणवश आपने उसको त्रुटिपूर्ण डाल दिया है तो छः अलग अलग डॉक्यूमेंट्स अलाउ किए गए हैं, जिसमें Aadhaar card, voter ID, driving licence, PAN card, passport या फोटो युक्त बैंक पासबुक, इस सभी में से कोई भी एक डॉक्यूमेंट ओरिजिनल में ले जाकर उसकी अटेस्टेड कॉपी आप परीक्षा केंद्र पर ले जा सकते हैं। और यदि आपके फ़ोटो में किसी तरह का मिसमैच है तो इसके बावजूद भी आप इन वैकल्पिक दस्तावेजों के माध्यम से आप परीक्षा में भाग ले सकते हैं। इस प्रकार ये सारी व्यवस्थाएं इस प्रकार से की गई हैं कि विद्यार्थियों को किसी प्रकार से परीक्षा के क्रम में कठिनाई नहीं हो। एक बार पुनः मैं इस अवसर पर अग्रिम रूप से सभी विद्यार्थियों, अभिभावकों, शैक्षणिक संस्थानों, शिक्षकों और इस परीक्षा में जुड़े हुए तमाम पदाधिकारियों और कर्मियों को अपनी शुभकामनाएं देता हूं और ये उम्मीद करता हूं कि आप सबों के सहयोग से राज्य में आने वाली इंटर की परीक्षा बहुत ही बेहतर और कदाचार रूप रहित से जिस जिस प्रकार पिछले दो वर्षों से, पिछले कई वर्षों से राज्य में संचालित की जा रही है, उसी प्रकार से इस बार भी संचालित की जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद।
तो जैसा कि आपने उनको सुन लिया, उन्होंने कहा कि टोटल बारह सेंटर हैं जहां पे एग्ज़ाम होने हैं। उन्होंने कहा कि हर ज़िले में चार आदर्श सेंटर हैं।
जिसमें हर कुछ महिलाओं के ज़िम्मे होगा। साथ में उन्होंने बताया कि बारह लाख पाँच हज़ार छात्र छात्राएं इस एग्ज़ाम में सम्मिलित हो रही हैं, जिसमें से पाँच लाख अड़तालीस हज़ार छात्राएं हैं और छः लाख छप्पन हज़ार छात्र हैं। और साथ में उन्होंने बताया कि इस बार एग्ज़ाम देने के लिए जो टाइमिंग है उससे 10 मिनट पहले एंट्री ले लेना होगा, उसके बाद एंट्री नहीं होगा। अगर कोई छात्र लेट हो जाता है तो उससे एंट्री नहीं होगा। एग्ज़ाम शुरू होने से अगर नौ तीस का टाइमिंग है तो उसे नौ बीस तक फाइनली एंट्री ले लेना है। उन्होंने कहा कि जिस छात्रों का छात्राओं का एडमिट कार्ड में फ़ोटो गलत चला गया या फ़ोटो मिसमैच है, उनके पास छः डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, आधार कार्ड, वोटर आईडी, उन्होंने ड्राइविंग लाइसेंस का भी नाम लिया कि वो साथ में कैरी करना होगा जिन्होंने अभी तक सुधरवाया नहीं है। और भी छोटी बड़ी खबरों के लिए आप जुड़े रहे Live Cities के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।